Good morning students. Today in this video we'll discuss few questions of self practice 14D. So question number 1, sub question A, 6 years 7 months and 12 years 9 months. इसे हमें क्या करना है? ऐड करना है। तो when we'll add 7 and 9 तो कितना हो जाएगा? 16 मंथ्स। लेकिन हमारा जो मंथ्स होता है वन ईयर में तो सिर्फ 12 मंथ्स होता है। तो जैसे हम लोग टाइम में करते थे कि मिनट और सेकंड में 60 या 60 से बड़ा होता था तो माइनस सिक्सटी करते थे, उसी तरह मंथ्स में भी क्या करेंगे कि हमारा जो मैक्सिमम जो मंथ होता है वो 12 होता है, ठीक है। तो यहाँ पे 12 से बड़ा है ये, तो क्या करेंगे इसमें माइनस ट्वेल्व करेंगे और जैसे ही माइनस ट्वेल्व किए तो यहाँ पे प्लस वन हो जाता है, ठीक है। माइनस ट्वेल्व किए तो ये 16 में से 12 सब्ट्रैक्ट हुआ तो 4 मंथ्स। और याद रखिए जब माइनस कर रहे हैं तो बगल में प्लस वन हो जाता है, तो six plus one seven and seven plus two nine and then one, that is answer will be nineteen years four months, ठीक है। मंथ्स में 12 या 12 से बड़ा होता है तो क्या करते हैं, माइनस ट्वेल्व करते हैं और बगल में प्लस वन दे देते हैं, ठीक है। See the next question number 1, sub question C. Now sub question C, यहाँ भी एडिशन करना है क्या, 4 weeks 5 days and 1 week 7 days. तो 7 और 5 को जब ऐड करेंगे तो कितना होता है, 7 and 5 is 12, that is 12 days. लेकिन यहाँ पे देखिए वन वीक, वन वीक में तो सिर्फ 7 डेज होता है, तो यहाँ पे देखिए 7 से बड़ा है। यहाँ पे रिलेशन किस चीज़ के बीच है, वीक और डेज के बीच है। यहाँ पर रिलेशन वीक और डेज का है, तो 1 वीक में तो 7 डेज होता है, तो ये जो हमारा जो आंसर आया एडिशन करने के बाद जो 12, ये तो 7 से बड़ा है। तो इसमें भी क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे माइनस सेवन करेंगे, ठीक है, माइनस सेवन, ये माइनस सेवन किए तो बगल में क्या हो जाता है, प्लस वन। यहाँ पे ईयर और मंथ्स का रिलेशन था, तो 1 ईयर में 12 मंथ्स होता था, तो इसलिए हम लोग क्या किए, माइनस ट्वेल्व किए थे। यहाँ वीक और डेज का है, तो 1 वीक में तो 7 डेज होते हैं, तो इसलिए ये 7 से बड़ा हो रहा था तो क्या किए, माइनस सेवन किए और बगल में प्लस वन, तो 12 में से फाइव, अ, सेवन सब्ट्रैक्ट होगा तो यहाँ आ जाएगा क्या, 5 डेज। याद रखिए जब भी माइनस करेंगे कोई भी 60 या फिर 12 या फिर 7, तो बगल में जरूर प्लस वन करते हैं, तो 4 plus one is five and five plus one is six, that is answer will be 6 weeks 5 days. See the next question. Now question number 1 sub question E, we have to subtract over here 7 weeks 2 days, और सब्ट्रैक्ट किसको करना है, 4 वीक्स 4 डेज को। तो यहाँ पे देखिए 2 डेज से तो 4 डेज सब्ट्रैक्ट हो नहीं सकता, तो क्या लेगा ये बगल पड़ोसी से अपने बोरो लेगा।
तो ये तो अपना वन देगा, that is seven था तो कितना बन जाएगा? सिक्स। तो ये तो वन वीक देगा, लेकिन वन वीक में कितने डेज होते हैं? सेवन डेज होते हैं। तो ये सेवन और ये टू क्या हो जाएगा? ऐड हो जाएगा। That will be, अब क्या बन गया सेवन और टू मिलके नाइन डेज बन गया। अब सब्ट्रैक्ट किसको करना है? फोर डेज को सब्ट्रैक्ट करना है, तो कितना हो जाएगा ये? फाइव डेज। यहाँ पे क्या बचा? सिक्स बचा, तो सिक्स में से फोर सब्ट्रैक्ट हुआ तो two weeks. That is the answer will be two weeks five days. यहाँ पे बोरो लिए क्योंकि ये छोटा था, टू में से तो फोर सब्ट्रैक्ट नहीं होता, तो अपने पड़ोसी से वाप एक नंबर लिया, तो एक जब ये वन वीक दिया तो इधर आके कितना डेज होता है? सेवन डेज। पहले से ये टू था और सेवन आ गया, तो कितना बन गया? नाइन। तो नाइन में से फोर सब्ट्रैक्ट हुआ तो फाइव, ठीक है, और यहाँ पे सिक्स में से फोर हुआ तो two. Next is again subtract fifteen years eight months, ten years eleven months. Eight months में तो इलेवन मंथ्स सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, ये अपने पड़ोसी से लेगा, तो ये कितना फिफ्टीन था तो ये बन गया क्या अब फोर्टीन। ये अपना वन ईयर दिया, तो मंथ में आके कितना मंथ हो, ईयर जब मंथ में आता है तो कितना मंथ हो जाता है? ट्वेल्व मंथ्स। तो इधर आया ये ट्वेल्व और पहले से था एट, ये दोनों क्या हो जाएगा? ऐड हो जाएगा। That is twelve और एट मिलके कितना बन गया ये? ट्वेंटी मंथ्स मिल के बन गया, ठीक है। ये कितना हो गया? ट्वेंटी मंथ्स। और किसको सब्ट्रैक्ट करना है? इलेवन मंथ्स को सब्ट्रैक्ट करना है, तो ट्वेंटी में से इलेवन सब्ट्रैक्ट हुआ तो नाइन मंथ्स। यहाँ पे फोर्टीन में से टेन सब्ट्रैक्ट करना है, तो कितना बचा यहाँ पे? Four years and nine months. See the next question. Question number four, Sangeeta is forty years old. यहाँ पे संगीता का एज कितना दिया हुआ है? Forty years. Her brother is fourteen years five eight months younger. उसका भाई है fifteen fourteen years eight months छोटा है उससे। How old is her brother? अगर सपोज एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर आप लोग का एज अभी हो रहा है थर्टीन ईयर्स और आपके छोटे भाई या छोटे बहन आपसे दो साल छोटे हैं, तो उनका एज कितना हो रहा होगा? तो निकालने के लिए क्या करते हैं, आपके एज से टू इयर्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे, that is eleven years. उसी तरह यहाँ पे संगीता का एज है forty years old, her brother is fourteen years eight months younger, छोटा है, तो उसका एज निकालना है। तो क्या करेंगे, इस फोर्टी ईयर्स से इस फोर्टीन ईयर्स एट मंथ्स को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ईयर एंड मंथ्स। तो बड़ा कौन हुआ, फोर्टी बड़ा है, तो you write it over here forty and months में क्या हो जाएगा, जीरो जीरो। एंड यहाँ पे फोर्टीन ईयर्स है और मंथ्स कितना है, एट मंथ्स है।
इसको सब्ट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे एट में ज़ीरो से तो एट सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, तो अपने पड़ोसी से लेगा ये। अब तो ये फोर्टी था तो कितना बन गया? थर्टी नाइन। तो ये वन ईयर अपना दिया, तो ईयर में आके मंथ कितना हो जाता है? ट्वेल्व। तो यहाँ पे पहले से ज़ीरो था, ये ट्वेल्व है, तो दोनों मिलकर क्या हो जाएगा? ट्वेल्व मंथ्स हो गया। और किसको सब्ट्रैक्ट करना है? एट को सब्ट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सब्ट्रैक्ट करने के बाद? फोर मंथ्स। यहाँ पे क्या बचा ईयर में हमारा? ईयर में बचा हुआ है थर्टी नाइन। थर्टी नाइन में से फोर्टीन को सब्ट्रैक्ट करना है, तो नाइन में से फोर सब्ट्रैक्ट हुआ तो फाइव, एंड थ्री में से वन सब्ट्रैक्ट हुआ तो टू। That is अभी her younger brother's age is twenty five years four months. ठीक है, younger, younger brother's age is twenty five years eight months. Question number seven, I started teaching at the age of twenty one years five months. कितने साल पे टीचिंग स्टार्ट किया? Twenty one years five months. I am now forty three years two months old. अभी एज कितना हो रहा है? Forty three years two months. How long have I been teaching? तो कितने साल मैंने पढ़ाए? ट्वेंटी वन ईयर्स फाइव मंथ्स से स्टार्ट किया और अभी प्रेजेंट एज है फोर्टी थ्री ईयर्स टू मंथ्स। तो बीच का गैप निकालना है कि हमारे, हम यहाँ पे कितना एज ईयर और कितना मंथ्स का डिफरेंस है, कितना गैप है। तो जब भी गैपिंग निकालना रहता है किसी दो चीज़ का तो क्या करते हैं? सब्ट्रैक्ट करते हैं, बड़े से छोटे को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे ईयर एंड यहाँ मंथ। फोर्टी थ्री ईयर्स में से टू मंथ्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे, sorry forty three years two months. यहाँ लिखेंगे twenty one years and five months. यहाँ पे टू में से फाइव तो सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, तो ये बोरो लेगा, ये अपना वन देगा, तो इधर आके क्या हो जाएगा? टू, टू पहले से टू था, अभी सॉरी ट्वेल्व आएगा, तो ट्वेल्व प्लस टू कितना बन जाएगा ये? फोर्टीन माइनस फाइव, ये फोर्टी थ्री था तो बन गया क्या? फोर्टी टू। तो फोर्टीन में से फाइव सब्ट्रैक्ट हुआ तो कितना बचेगा? नाइन मंथ्स, एंड टू में से वन सब्ट्रैक्ट हुआ तो वन, एंड फोर में से टू सब्ट्रैक्ट हुआ तो two, that is twenty one years nine months. That is teaching duration कितना हुआ? Twenty one years nine months. I hope students that you have understood this self, few questions of self practice 14D, and your homework will be that you will be solving it in a maths copy. That's all for today. Thank you.